नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंकित अग्रवाल, स्वागत करता हूं आप सभी का StudyIQ पर। दोस्तों, आपने कल न्यूज़ देख ली होगी, यहां पर एक कंपनी है म्यूचुअल फंड कंपनी जिसका नाम है Franklin Templeton. तो इस पर्टिकुलर कंपनी के द्वारा कई सारे म्यूचुअल फंड स्कीम्स चलाए जाते थे हमारे देश के अंदर। इन्होंने यहाँ पर करीब छह ऐसे म्यूचुअल फंड स्कीम्स हैं जिसको क्लोज करने का निर्णय लिया है। अब इसकी वजह से जो पूरा मार्केट है म्यूचुअल फंड का, उसमें एक काफ़ी बड़ा चिंताजनक बात देखने को मिल रही है। I am sure कि आप में से ज़्यादातर जो लोग देख रहे हैं ये वीडियो, उनको म्यूचुअल फंड क्या होता है, कैसे वर्क करता है, पूरा शेयर मार्केट कैसे वर्क करता है, सबके बारे में बहुत कम पता होगा। इसको देखते हुए यहाँ पर इस वीडियो में मेरा प्रयास रहेगा कि बहुत ही सिंपल से सिंपल वर्ड्स में, भाषा में आपको मैं समझा सकूँ कि आखिरकार ये पूरा मामला है क्या। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपको StudyIQ एजुकेशन को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन पर क्लिक करना है। This is me Ankit Agarwal, और अपडेट्स के लिए आप मुझसे जुड़ सकते हैं अलग अलग सोशल मीडिया आईडीज पर। मेरे हर एक वीडियो की पीडीएफ के लिए आप मुझसे फेसबुक पर जुड़ सकते हैं, या फिर बाकी अपडेट्स और पीडीएफ के लिए भी आप मुझसे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, इसमें ऑलरेडी 16,000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स ज्वाइन कर चुके हैं। साथ में अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए StudyIQ लाया है स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपने प्रिपरेशन को और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर सब कुछ, ये पूरा मामला समझने से पहले आपको कुछ बेसिक्स जानना होगा। म्यूचुअल फंड क्या होता है, कैसे वर्क करता है, ये किस किस तरह के होते हैं। देखिए, म्यूचुअल फंड क्या है बेसिकली आपको पता है कि अगर आप एक सैलरीड पर्सन हैं, अगर आप एक बिजनेसमैन हैं, आपके पास कुछ पैसे होंगे, कैपिटल होगा। अब जरूरी हो जाता है कि अगर आपको रिटायरमेंट करना है या फिर उसके पहले कुछ आपकी आवश्यकता है, इसको देखते हुए आपका जो पैसा है वो आप कहीं इन्वेस्ट करना चाहते हो। कुछ लोग गोल्ड में करते हैं, कुछ लोग यहाँ रियल इस्टेट में करते हैं, लेकिन यहाँ पर कई लोग जो है शेयर मार्केट में करते हैं। और अगर जिनको शेयर मार्केट के बारे में नहीं पता अच्छे से, तो वो जाते हैं यहाँ पर म्यूचुअल फंड के ऑप्शन में। तो एक तरह से क्या होता है, जो म्यूचुअल फंड है वो कई लोगों से यहाँ पर जो इन्वेस्टर्स हैं उनका पैसा लेता है और एक जगह इकट्ठा करता है और इस पैसे को अलग-अलग डाइवर्सिफाई करके लगा देता है मार्केट में। यही बेसिक काम होता है म्यूचुअल फंड का। अब यहाँ पर आपको समझने की जरूरत है कि जो ये कंपनी है, जो म्यूचुअल फंड है, इन्वेस्टमेंट बैंकर्स भी जिनको हम कहते हैं, तो यहाँ पर वो क्या करते हैं कि इसको जो है अलग-अलग प्रकार के जो इन्वेस्टमेंट हैं उसमें लगाया जाता है। मेनली आपको हर जगह तीन तरह के म्यूचुअल funds देखने को मिलेंगे। एक होता है डेट म्यूचुअल फंड, दूसरा होता है इक्विटी म्यूचुअल फंड, तीसरा होता है हाइब्रिड म्यूचुअल फंड। अब देखिए, डेट का मतलब क्या हुआ? डेट का मतलब होता है कि यहां पर जो म्यूचुअल फंड कंपनी है वो आपका पैसा शेयर मार्केट में नहीं लगा रही है, वो आपका पैसा बेसिकली जो फिक्स्ड रेट ऑफ रिटर्न वाले बॉन्ड्स होते हैं, जैसे कि सरकार बॉन्ड्स इशू करती है, जैसे कि जो कंपनीज हैं, रिलायंस हो गया, टाटा हो गया, वो लोग अपना पैसा जुटाने के लिए बॉन्ड्स इशू करते हैं और उस बॉन्ड पे फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया जाता है। तो इस तरह के जो बॉन्ड्स होते हैं, इस तरह जब सिक्योरिटीज में इन्वेस्टमेंट किया जाता है म्यूचुअल फंड के द्वारा, और आप कहते हो कि आपको जो पैसा है वो इस तरह के बॉन्ड्स में ही लगाना है क्योंकि आप रिस्क नहीं लेना चाहते, तो यहां पर उसको हम कहते हैं debt mutual funds. Whereas in case of equity mutual fund क्या होता है, ये काफी ज्यादा रिस्की होते हैं। यहां पर आपको रिटर्न भी काफी अच्छा मिल सकता है। जैसे कि अगर आपने एक लाख रुपए इस पे लगाया, हो सकता है आपको जो रिटर्न है वो 20% तक भी मिल जाए, 25% तक भी मिल जाए एक साल में। तो यहां पर क्या होता है कि आपको रिटर्न भी अच्छा होता है, लेकिन इस तरह के फंड में आपका रिस्क भी ज्यादा होता है। मतलब कि आपको पता है शेयर मार्केट में उतार चढ़ाव लगा रहता है, तो इसको देखते हुए यहाँ पर आपने देखा होगा रिसेंटली किस तरह से यहाँ पर जो शेयर मार्केट है वो गिरा है, जिसकी वजह से अगर आपने पैसा लगाया होगा इक्विटी म्यूचुअल फंड में तो यहाँ पर आपका जो पोर्टफोलियो है उसमें काफी बड़ी गिरावट देखने को मिली होगी। लेकिन कई लोग होते हैं जिनका सोचना होता है कि उनको कुछ पैसा अपना डेट में भी लगाना है, इक्विटी में भी लगाना है। इसको देखते हुए यहाँ पर आपके लिए तीसरा ऑप्शन है जिसको कहा जाता है हाइब्रिड म्यूचुअल फंड। अब यहां पर जो म्यूचुअल फंड कंपनी है वो कुछ हिस्सा पैसा इक्विटी में लगाएगी और कुछ हिस्सा पैसा डेट में लगाएगी और इसके हिसाब से आपको रिटर्न दिया जाएगा। अब इस म्यूचुअल funds के बेसिकली फायदे क्या-क्या होते हैं, जैसे कि आपको प्रोफेशनल एक्सपर्टाइज मिलेगी, क्योंकि आप फाइनेंस में उतना ज़्यादा जानकारी नहीं रखते हैं, आपको नहीं पता कि किधर एक्चुअल में पैसा लगाना चाहिए, तो एक तो ये फ़ायदा होता है। दूसरा, यहाँ पर रिटर्न भी काफ़ी अच्छे होते हैं बाकी चीज़ों के मुकाबले, जैसे कि अगर आपने फिक्स्ड जो आपका डिपॉजिट्स होते हैं बैंक के अंदर, उससे ज़्यादा रिटर्न मिलता है इस तरह के इंस्ट्रूमेंट्स में, म्यूचुअल फंड में। यहाँ पर अगर आपने सेविंग्स अकाउंट में रखा है तो उससे ज़्यादा रिटर्न मिलता है। तीसरा, यहाँ पर आपने अक्सर ये वाला टर्म सुना होगा, ये जो सेंटेंस है, don't put all your eggs in one basket, मतलब कि आपका जो पैसा है वो बेसिकली अलग-अलग जगह लगना चाहिए। तो एक तरह से जो म्यूचुअल फंड है वो आपके पैसे को डाइवर्सिफाई करता है, अलग-अलग सेगमेंट में लगाता है, ताकि अगर आपका कोई आगे चलकर इकोनॉमी में कोई दिक्कत आई तो यहाँ पर जो रिस्क है वो बहुत ज़्यादा ना हो जाए आपके इन्वेस्टमेंट पर, यहाँ पर थोड़ा ही रिस्क रहे, इसलिए इसको डाइवर्सिफिकेशन में भी मदद करता है। और म्यूचुअल फंड के थ्रू यहाँ पर सरकार भी आपको कई तरह के टैक्स बेनिफिट्स देती है। तो ओवरऑल हम कहें तो यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा डायग्राम है, आप देख सकते हैं यहाँ पर कई सारे इन्वेस्टर्स होते हैं, वो अपना पूरा पैसा यहाँ पर फंड मैनेजर, जो म्यूचुअल फंड है वो मैनेज किया जाता है मैनेजर्स के द्वारा, जो एक्सपर्ट्स होते हैं वो यहाँ उसको मैनेज करते हैं और उसको लगाया जाता है अलग-अलग सिक्योरिटीज में। जैसा कि मैंने आपको एग्जाम्पल बताया था, या तो आप डेट का चूज कर सकते हो, इक्विटी चूज कर सकते हो। तो यहाँ पर अगर सपोज मैं एग्जाम्पल लेता हूँ कि रिलायंस ने यहाँ पर अपना जो पैसा है उसको कलेक्ट करने के लिए, कैपिटल रेस करने के लिए उन्होंने यहाँ पर शेयर्स इशू कर दिया या फिर उन्होंने बॉन्ड इशू कर दिए। तो इस तरह की चीज़ों में ये जो फंड मैनेजर्स हैं वो आपका पैसा लगाएंगे और यहाँ पर रिलायंस उनको यहाँ पैसा देगी और इस हिसाब से रिटर्न जनरेट होता है जो कि इन्वेस्टर्स के पास चला जाता है। और हमारे देश में अगर आप देखेंगे तो आपको बहुत सारे mutual funds देखने को मिलेंगे। अक्सर आपने यूटीआई का एग्जांपल सुना होगा, एचडीएफसी हो गया, रिलायंस, एक्सिस म्यूचुअल फंड, यहाँ पर बहुत सारे देखने को मिलेंगे। और इसी में आप देख सकते हैं एक म्यूचुअल फंड का नाम है that is Franklin Templeton. अब ये जो म्यूचुअल फंड है आपको समझना है ये इंडिया की कंपनी नहीं है, ये एक बहुत बड़ी ग्लोबल इन्वेस्टमेंट फर्म है जिसको फॉर्म किया गया था 1947 में अमेरिका के न्यूयॉर्क सिटी में। लेकिन अभी इसका हेडक्वार्टर आपको Saint Mateo that is California में मिलेगा। यहां पर आप देख सकते हैं कि इनके द्वारा अलग-अलग इन्वेस्टमेंट्स किए जाते हैं, जैसे कि म्यूचुअल फंड हो गया, रिटायरमेंट प्लानिंग हो गई। तो ये एक मैं लेट मी टेल यू, ये बहुत बड़ी कंपनी है। इनफैक्ट यहां पर आप देख सकते हैं इनके द्वारा पूरे विश्व भर में करीब 455 ओपन एंडेड म्यूचुअल फंड चलाए जाते हैं। देखिए ओपन एंडेड और एक क्लोज एंड भी फंड्स होते हैं। बेसिकली ओपन एंड का मतलब होता है यहां पर जो चाहे अपना पैसा आकर लगा सकता है। क्लोज एंड का मतलब होता है कि एक लिमिटेड लोगों को ही ये दिया जाता है और ये खत्म हो जाता है। तो इस तरह के दो तरह के आपको जो mutual funds हैं वो देखने को मिलेंगे। और आप देख सकते हैं 455 बहुत बड़ी संख्या होती है इतने बड़े म्यूचुअल फंड को मैनेज करना। अब जो कल यहां पर डिसीजन लिया गया है Franklin Templeton का, तो ऑब्वियस सी बात है कि Franklin Templeton जो है वो इंडिया में भी इसका ऑफिस है, जो कि इंडिया में कई सारे mutual funds को ऑपरेट करती है, मतलब कि इन्वेस्टर्स का पैसा लेती है और उसको अलग-अलग जगह यहां पर इन्वेस्ट किया जाता है फ्रैंकलिन के द्वारा। तो यहां पर आप न्यूज में देख सकते हैं कि Franklin Templeton India closes 6 debt schemes. तो यहां पर जो डेट mutual funds होते हैं उसकी हम बात कर रहे हैं। तो यहां पर कई सारे डेट mutual funds चलाए जाते थे फ्रैंकलिन के द्वारा। उसमें से जो छह हैं आप इसके नाम देख सकते हैं कि अल्ट्रा शॉर्ट बॉन्ड फंड हो गया, शॉर्ट टर्म इनकम फंड हो गया। देखिए अलग-अलग फंड का मतलब यह है कि किसी फंड में आपको रिस्क ज्यादा मिलेगा, किसी फंड में रिस्क थोड़ा सा कम मिलेगा, रिटर्न उसी के हिसाब से ज्यादा होंगे और इसमें कम होंगे। तो इस तरह के अलग-अलग है। अब आपके पास ऑप्शन होता है कि आप कौन सा चूज करना चाहते हो। अगर आपके पास पैसा है, आप इन्वेस्ट करना चाहते हो, तो आप इस तरह के फंड्स को अच्छे से देखिए और उसके बाद आप इन्वेस्ट करिए। तो यहां पर फ्रैंकलिन के द्वारा ये जो छह डेट फंड्स हैं इसको बंद करने का निर्णय लिया गया है। मतलब कि जो इन्वेस्टर्स ने अपना पैसा लगाया था, ऐसा नहीं है कि उनका पैसा यहां पर वेस्ट हो गया, चला गया, आगे कुछ पैसा मिलेगा उसमें मैं आपको बताऊंगा, लेकिन ये अभी के लिए जो पूरी स्कीम चलाई जाती थी उसको यहां पर क्लोज कर दिया गया है। अब ये पूरा मामला क्या है, देखिए यहां पर फ्रैंकलिन का कहना है, टेम्पलेटन का कहना है कि उन्होंने ये जो डिसीजन लिया है ये बेसिकली जो इन्वेस्टर्स हैं उनका जो वेल्थ है, उनका जो पैसा लगा हुआ है इन अलग-अलग mutual funds में छः के छः में, ये पैसा बहुत तेज़ी से डिटोरिएट ना हो जाए, मतलब कि यहाँ पर उनको बहुत ज़्यादा लॉस ना हो, इसको देखते हुए यहाँ पर इन्होंने ये डिसीजन लिया है। और ये डिसीजन इसलिए लेना पड़ा क्योंकि कोविड पैंडमिक की वजह से, महामारी की वजह से हमारे देश के अंदर आपने देखा होगा, इसके पहले भी अगर आप देखिए तो पूरा एनबीएफसी क्राइसिस चल रहा था, जिसकी वजह से यहाँ पर लिक्विडिटी की बहुत ज्यादा दिक्कत हो रही थी। तो यहां पर मार्केट के अंदर क्या हुआ है कि काफी ज्यादा लोगों के पास कैश का क्रंच हो गया है, पैसा नहीं है, वो कोई रिटर्न नहीं दे पा रहा है। इसको देखते हुए ये वाले जो फंड्स थे वो काफी ज्यादा रिस्क के फंड्स थे। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं तो जो एक्सपर्ट्स हैं उनका यहां पर यह मानना है कि ये जो छह फंड्स थे बेसिकली ये काफी ज्यादा हाई यील्डिंग, मतलब कि हाई रिटर्न वाले ये फंड्स थे। लेकिन यहां पर जैसे कि मान लीजिए हम एग्जांपल लेते हैं कि ये फ्रैंकलिन आपका टेम्पलेटन है जो इन्वेस्ट करता है फंड, तो उन्होंने क्या किया, ये जो छह के छह डेट फंड्स हैं उन्होंने इन्वेस्ट कर दिया बहुत लो ग्रेड या फिर लो रेट आप कह सकते हो जो बॉन्ड्स होते हैं। आपको पता है ना कि बॉन्ड्स को यहां पर रेटिंग्स दी जाती हैं। अगर सपोज गवर्नमेंट यहां पर बॉन्ड इशू कर रही है तो उसको सबसे ज्यादा रेटिंग दी जाएगी, मतलब कि ट्रिपल ए प्लस यहां पर रेटिंग दिया जाएगा, मतलब कि वो सबसे ज्यादा सेफ फंड है वो। मतलब कि यहां पर ऑब्वियस सी बात है, अगर सरकार आपसे पैसा बोरो कर रही है तो डेफिनेट सी बात है कि सरकार आपको वो रिटर्न करेगी, इसलिए सबसे ज्यादा भरोसा होता है। लेकिन यहां पर जो फ्रैंकलिन कंपनी है उन्होंने क्या किया, ये जो छह फंड्स हैं इसके थ्रू यहां पर बहुत लो ग्रेड के जो बॉन्ड्स होते हैं उसमें इन्वेस्ट कर दिया, मतलब कि डबल ए रेटिंग्स के बॉन्ड्स हो गए, इससे नीचे के जो रेटिंग्स के बॉन्ड्स होते हैं उनको यहां पर इन्वेस्टमेंट कर दिया। अब देखिए यहां पर अगर रिलायंस अगर सपोज बोरो करती तो रिलायंस के जो बॉन्ड्स होते हैं वो काफी सिक्योर होते हैं, ऐसा माना जाता है कि रिलायंस एक अच्छी कंपनी है, अगर उसने पैसा बोरो किया है तो कल लौटाएगी। लेकिन अगर आप बहुत लो ग्रेड के बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करोगे तो आपके ऊपर रिस्क है कि अगर कल के डेट में वो कंपनी बंद हो जाएगी तो जो आपसे पैसा बोरो किया गया है क्या वो रिटर्न कर पाएगी कि नहीं कर पाएगी। और यही सब देखते हुए यहां पर इस पर्टिकुलर जो छह फंड्स हैं इसको क्लोज किया गया। And let me tell you, इसका अगर आप पूरा टोटल पैसा पूछोगे कि इन छह फंड्स का पूरा कितना वेल्थ था इसका, तो आप देख सकते हैं एज ऑन अप्रैल 22 इसका करीब वैल्यू था करीब 25,856 करोड़ रुपए, मतलब 25,000 करोड़ से ज्यादा इसका पूरा पैसा है, जो कि एक बहुत ह्यूज अमाउंट होता है। साथ में दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप और ज़्यादा लिक्विडिटी, एनबीएफसी क्राइसिस, इन सब के बारे में जानना चाहते हैं तो ये वीडियो मैंने बनाया था काफ़ी पहले, इसको देखिएगा, काफ़ी कुछ आपके इकोनॉमी में क्लैरिटी आएगी। तो अब एक सवाल खड़ा होता है कि यहां पर अगर ये mutual funds क्लोज किए गए हैं तो इसका मतलब क्या हुआ, जिन जिन इन्वेस्टर्स ने अपना पैसा लगाया था उनके वेल्थ का क्या होगा, क्या ये डूब गए? जी नहीं, यहाँ पर बेसिकली जो है अभी बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं आई है कि किस तरह से पैसा लौटाया जाएगा, लेकिन एक बात तो तय है कि यहाँ पर जो पैसा अगर आपने एक लाख रुपए लगाया था तो यहाँ पर क्लियर तौर पर यह दिख रहा है कि अगर यहाँ पर पैसा नहीं मिल पा रहा है, फ्रैंकलिन को पैसे नहीं आ पा रहे हैं, तो डेफिनेट सी बात है आपका जो पैसा है उसमें कुछ तो डिटोरिएशन आएगा। मतलब अभी क्लैरिटी नहीं है, लेकिन यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम आएगी ऐसा माना जा रहा है। प्लस यहाँ पर ये जो कंपनी है उन्होंने कहा है कि हर दिन वो यहाँ पर उस पूरे वेल्थ की जो वैल्यू है, जो मैंने आपसे बताया पच्चीस पच्चीस हजार करोड़, तो उसकी जो पूरी वैल्यू है वो किस बेसिस पर है, कितनी है, वो डेली बेसिस पर यहाँ पर रिवील की जाएगी। नेक्स्ट यहाँ पर सवाल है कि क्या Franklin Templeton के टेम्पलेटन के द्वारा यही छह स्कीम चलाई जाती थी, क्या ये अब इंडिया से अपना बिजनेस क्लोज कर देंगे? जी नहीं। लेट मी टेल यू, यहाँ पर ये छह, ये जो पूरा निर्णय लिया गया है ये सिर्फ इन्हीं छह mutual funds के ऊपर लागू हो रहा है। इनके द्वारा अलग और सात डेट फंड्स भी चलाए जाते थे जो कि स्टेबल है, मतलब कि ये जो फंड्स थे वो अच्छे बॉन्ड्स पर लगाए जाते थे लेकिन उस पर रिटर्न कम होता था। तो आप देख सकते हैं उनकी वैल्यू करीब सत्रह हजार आठ सौ करोड़ है। इसके अलावा भी जो मैंने आपसे स्टार्टिंग में कहा था कि इक्विटी mutual funds भी होते हैं, तो करीब पंद्रह इस तरह के mutual funds भी चलाए जाते थे जिनकी वैल्यू छत्तीस हजार करोड़ है, जो आप देख सकते हैं। प्लस यहां पर हाइब्रिड कैटेगरी के भी mutual funds होते हैं जिनकी वैल्यू उस समय फ्रैंकलिन के पास तीन हजार करोड़ से भी ज्यादा है। मतलब कि यहां पर और भी ज्यादा फंड्स हैं जो कि कंटिन्यू होंगे। ये पूरा इंपैक्ट सिर्फ इन्हीं छह mutual funds पर आएगा। तो यहां तक ये पूरा मामला था। लेकिन अब लास्ट में एक क्वेश्चन अराइज होता है, एक सबसे बड़ा क्वेश्चन कि क्या इसका रिपरकशन बस यहीं खत्म हो जाएगा, क्या ये फर्दर हमारे इकोनॉमी को डिटोरिएट कर सकता है? क्योंकि याद होगा पिछले साल हमने आईएलएफएस के बारे में काफी ज्यादा चर्चा की थी। कंपनी तो सिर्फ एक थी ये, लेकिन आपको याद होगा इसका इंपैक्ट जो है बहुत बड़ा हुआ था, पूरे इकोनॉमी पर हुआ था। तो यहां पर भी जो कई सारे इन्वेस्टर्स हैं, एक्सपर्ट्स हैं, उनका मानना है कि फ्रैंकलिन जैसी कंपनी अगर यहां पर अपने mutual funds को क्लोज कर सकती है तो आप सोच के देखिए इससे जो कई सारी छोटी कंपनी होंगी उन्होंने भी तो अपना पैसा लगाया होगा। अब आगे चलकर ऐसा ना हो कि हमारे इकोनॉमी में फिर से इस तरह की प्रॉब्लम्स देखने को मिले। लेकिन यहां पर एक बॉडी है, म्यूचुअल फंड ऑर्गेनाइजेशन है, जिसका नाम है association of mutual funds of India. यहां पर इन्होंने कहा है कि ये जो पूरा चीज है ये वन टाइम ही हुआ था, वन ऑफ इंसिडेंट है। यहां पर जो और भी फंड्स होते हैं अभी देश के अंदर वो काफी अट्रैक्टिव हैं, यहां पर चिंता करने की बात नहीं है। और वहीं दूसरी तरफ कई सारे जो ब्रोकर्स के बॉडी हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उन्होंने यहाँ पर सेबी हो गया, फाइनेंस मिनिस्ट्री हो गई, उनसे यहाँ पर इंटरवेंशन की दरख्वास्त की है और कहा है कि यहाँ पर जिस तरह से कदम उठाए गए हैं फ्रैंकलिन के द्वारा, यहाँ पर कुछ इंटरवेंशन होना चाहिए ताकि जो पूरा म्यूचुअल फंड और इकोनॉमी का पूरा कॉन्सेप्ट है हमारे देश में अभी वो सुरक्षित हो। ऐसा ना हो कि जो इन्वेस्टर्स हैं वो पैनिक में आ जाएं और हर एक कंपनी से यहाँ पर अपना पैसा निकालने लग जाए। तो आई होप दोस्तों ये जो पूरा वीडियो था Franklin Templeton, हाँ जी हाँ, यहाँ आप जो पिक्चर में देख रहे हैं, he is Benjamin Franklin, he was one of the founding fathers of America. आपको याद होगा एटीन सेंचुरी में जब पूरा अमेरिकन वॉर चल रहा था, तो उस समय यहाँ पर he was one of the founding fathers of US. तो इन्हीं के नाम पर कहीं ना कहीं ये पूरा कंपनी का नाम रखा गया है। आई होप कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आप चाहते हैं मेरा डेली यूपीएससी एमसीक्यू ज्वाइन करना, आप यहाँ पर स्टडी आईक्यू ऐप पर जाकर ये परचेस कर सकते हैं with 1 year and 2 year validity. यहाँ पर मैं डेली 10 एमसीक्यू क्वेश्चन डालता हूँ। कोई भी इंक्वायरी के लिए आप मुझसे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर जुड़िए, यहाँ पर मैं आपके सवालों के आंसर दे दूंगा। मिलता हूँ आपसे next time. Till then thank you very much, see you soon.